Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ICAR IARI Indian Agriculture Research Institute भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर IARI में जो नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी की गई है ये आपके असिस्टेंट पोस्ट के लिए है, जिसके लिए आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस वैकेंसी या इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर। वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं, जहां पर friends all India candidate eligible हैं। सात मई से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। आपकी एप्लीकेशन फीस, साथ में एज क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी कंडीशंस, कितनी कितनी वैकेंसीज किस कैटेगरी में है, साथ में आपका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो क्या रहेगा, इसकी जानकारी और आपको साथ में जो सिलेबस है वो भी फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाता है। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको अप्लाई का लिंक भी यहाँ पर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, डिटेल्स के लिए या फिर एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेकआउट करने के लिए आप Jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर पाएंगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स बात करेंगे इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। साथ में अप्लाई करने से पहले आप इस नोटिफिकेशन को भी ध्यान से चेक ज़रूर कर सकते हैं। इसका भी लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में Jobrasta डॉट कॉम पर देखने को मिल जाएगा। और ये नोटिफिकेशन आपके असिस्टेंट पोस्ट के लिए रहती है, जहां पर फ्रेंड्स आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। सात मई से एक जून तक अप्लाई कर पाएंगे। कोई भी गलती अगर आपकी हो जाती है तो आप पाँच जून से सात जून तक आप इसमें चेंजेस कर पाएंगे। अब यहाँ पर देखिए, जो ये आपको इंस्ट्रक्शंस पेज है या फिर आपका अप्लाई ऑनलाइन का ये पोर्टल है, जहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर दी गई है आपके इंपॉर्टेंट डेट्स। इसके बाद आपको यहाँ पर दी गई है जनरल इंस्ट्रक्शंस, जिसमें आपको आपके यहाँ पर नोटिफिकेशन मिल जाता है। साथ में आप इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड की गई है। फोटोग्राफ, सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट्स क्या क्या आपके अपलोड होंगे उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, प्रोसीड टू रजिस्ट्रेशन और ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन का। तो सबसे पहले आप इसे एग्री करेंगे और यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको जो रजिस्ट्रेशन नंबर मिलता है उसके साथ आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं रजिस्ट्रेशन के लिए। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप प्रोसीड टू रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन पेज है ये ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन पेज में सबसे पहले पोस्ट अप्लाइड में आपको असिस्टेंट सेलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नेम की एंट्री करनी होगी, आपका जो भी नाम है पूरा नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो आपको एंटर करना है। मैं भी सैंपल के तौर पर एंटर कर रहा हूँ। आपका जो एक्चुअल मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। आपकी मेल आईडी आपको यहाँ पर देनी है और ये ध्यान रखिएगा मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपके एक्टिव एंड वैलिड होने चाहिए। यहाँ पर फ्रेंड्स ये एंट्री करने के बाद आपका कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है, मेल आईडी है, आप उसकी जानकारी दे सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर ये कैप्चा कोड है, तो ये कैप्चा कोड अब आपको यहाँ पर फिल करना होगा और उसके बाद आप एक बार जानकारी को चेक कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद अब आपको यहाँ से लॉग आउट कर देना है। लॉग आउट करने के बाद यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के साथ आप लॉगिन करेंगे। पासवर्ड आपकी मेल आईडी और मोबाइल पर सेंड कर दिया जाता है, जिसके थ्रू आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं। अगर पासवर्ड नहीं आता है तो आप फॉरगेट पासवर्ड कर सकते हैं, अपने यूज़र आईडी एंड पासवर्ड के साथ आप इसमें लॉगिन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको एक ऑप्शन मिलता है click here to fill application form का। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद दोबारा से आपके सामने इंस्ट्रक्शंस पेज ओपन होगा। आप यहाँ पर इस प्रोसेसिंग को कंप्लीट होने दें। कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ से डाटा को क्लोज कर देंगे। इसके बाद देखिए आपको सबसे पहले जेंडर सेलेक्ट करना होगा। आपकी कैटेगरी कौन सी है, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। नेशनलिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। इसके बाद आपका प्री एग्जाम सेंटर आपको चूज करना है, तो आपको देखिए सेंटर्स की यहाँ पर जो लिस्ट है वो आपको देखने को मिल जाती है। आपके अकॉर्डिंग जो भी सेंटर आप यहाँ पर लेना चाहें वो आप सेंटर यहाँ पर सेलेक्ट कर पाएंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो सेंटर्स हैं ये आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और देखिए आपको जो लिस्ट दी गई है उसमें आपको यहाँ पर दिए गए हैं पांच सेक्शन, तो आप यहाँ पर पांच अपने जो सेंटर्स हैं वो आप यहाँ पर चूज कर लेंगे। ये करने के बाद फ्रेंड्स ये तो है आपका प्री एग्जाम। इसके बाद है मेन एग्जाम, तो आपका जो मेन एग्जाम सेंटर है वो भी आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको देना है आपका डेट ऑफ बर्थ, तो आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है आप इस कैलेंडर के माध्यम से आपका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेंगे। एक छः दो हज़ार बाईस को काउंट होकर ये आ जाएगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो यस कर सकते हैं, टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट कर सकते हैं और आपको स्क्राइब चाहिए तो यस या नो आप कर पाएंगे, नहीं तो आप नो करेंगे। अगर आप यहां पर परमानेंट एम्प्लॉय हैं ICAR में तो आप यस कर सकते हैं। किस इंस्टीट्यूशन में है, आपकी पोस्ट का क्या है और आपका एफएमसी नंबर क्या है और डेट ऑफ अपॉइंटमेंट क्या है, ये आपको जानकारी देनी होगी, नहीं तो आप नो करेंगे और सेव एंड प्रोसीड यहां से कर देंगे। डाटा सेव होने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें आपको यहाँ पर एंटर करना होगा आपका फादर नेम, तो फादर नेम एंटर करेंगे, उसके बाद मदर नेम एंटर करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है फ्रेंड्स कोई भी एक फोटो आईडी, आपको यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं, PAN card, driving licence, voter ID, passport, ration card, passbook with photograph यहाँ पर, या फिर सेंट्रल या गवर्नमेंट द्वारा कोई भी आपके पास कोई आईडी प्रूफ है, टेंथ का सर्टिफिकेट है आपके पास जिसपे आपकी फोटो लगी हो, तो आप कोई भी एक ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको जो ये ऑप्शन मिलता है यहाँ पर फ्रेंड्स अपने आधार कार्ड का नंबर भी आप मेंशन कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे देखिए आपको दिया गया है आपका एड्रेस, ये है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, मतलब प्रेजेंट में आप जहां पर रहते हैं उसकी जानकारी आपको देनी होगी, कंट्री, इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर स्टेट, आपका शहर कौन सा है और आपका पिन कोड क्या है।
नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है आपके यहाँ पर परमानेंट का। अगर प्रेजेंट और परमानेंट सेम है तो आप सेम पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद आप यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद देखिए आपकी डाटा सेव हो जाएगी और क्वालिफिकेशन सेक्शन आपका ओपन हो जाएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स टेंथ का जो सर्टिफिकेट नंबर है वो आपको मेंशन करना है, आपके बोर्ड का नाम आपको मेंशन करना होगा। और अगर आपके पास मान लीजिए अभी सर्टिफिकेट नहीं है उस कंडीशन में आप मार्कशीट आपका जो नंबर है या रोल नंबर है वो भी आप एंटर कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देना है आपका इंस्टीट्यूट का नाम, तो आपको इंस्टीट्यूट का नाम देना है। आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, मतलब आपने इसको कब पास किया है, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। आपका परसेंटेज क्या है और आपका अगर कोई सीजीपीए है तो सीजीपीए दे सकते हैं, सीजीपीए नहीं है तो आप परसेंटेज यहाँ पर तो जरूर देंगे। और अगर आपके पास सीजीपीए है तो उसे कन्वर्ट कर लेंगे परसेंटेज में। ऐसे ही टेन प्लस टू या डिप्लोमा, इनमें से आपने क्या किया हुआ है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड करेंगे। तो इसके लिए आपको बोर्ड का नाम देना है, आपके इंस्टीट्यूट का नाम आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देना है आपका ईयर ऑफ पासिंग। इसके बाद आपको देना है आपका परसेंटेज जो कि आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। डिप्लोमा है तो डिप्लोमा की जानकारी दे सकते हैं। ये है आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन जिसमें बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अब ये किसमें है आपके पास, आप इसकी जानकारी यहाँ पर देंगे। और अगर आपको यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो जानकारी है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, या फिर फ्रेंड्स आप बीए, बीकॉम, बीएससी जो भी आप लिखना चाहें वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आपकी स्पेशलाइजेशन है जिसमें भी आपने बैचलर डिग्री की हुई है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूट का नाम देना है, कहाँ से आपने इसको कंप्लीट किया है, आपका जो उत्तीर्ण होने का वर्ष है वो कितना है उसकी जानकारी आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आपकी परसेंटेज का है, तो आपको यहाँ पर आपकी परसेंटेज एंटर करनी होगी जो कि आप यहाँ एंटर करेंगे। कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं है तो आप सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद देखिए आपकी डाटा यहाँ पर सेव हो जाएगी। आपको यहाँ पर जो अमाउंट है वो आपको देखने को मिलता है जो कि आपको पे करना है। यहाँ पर देखिए आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, जैसे आपको पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करने होंगे। साइज की बात करें तो 100 केबी का साइज आपको यहाँ पर मांगा गया है जो कि आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। आपका फोटो आईडी प्रूफ आपको अपलोड करना है जेपीजी फॉर्मेट में या पीडीएफ फॉर्मेट में, एक एमबी से कम साइज होना चाहिए। टेंथ का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर अपलोड करना है। इसके अलावा आपका इंटरमीडिएट या डिप्लोमा सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ की जो जानकारी है, डिप्लोमा की है, डॉक्यूमेंट्स वो आपको अपलोड करने हैं। आपकी जो अंतिम डिग्री प्रमाण पत्र है या फिर डिग्री प्रमाण पत्र है, सर्टिफिकेट या डिग्री है आपके बैचलर डिग्री की, वो आप यहाँ अपलोड करेंगे। और आपका जाति प्रमाण पत्र आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स फाइल को अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर देखिए अपलोडेड सक्सेसफुल का एक मैसेज मिल जाएगा। इसके बाद आप नीचे आएंगे और नीचे आने पर फ्रेंड्स आपको देखिए जो ये कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड अब आपको फिल करना है। और ये कैप्चा कोड फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप फिल कर देंगे, इसके बाद फ्रेंड्स आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पर एग्री का, आप एग्री करेंगे और यहाँ से प्रीव्यू चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स प्रीव्यू चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने कोई भी गलती कर दी है आप उसे सही कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप इसे सबमिट यहाँ से कर देंगे और उसके बाद आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ से एग्री करेंगे और उसके बाद आपका जो पेमेंट गेटवे है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए नेट बैंकिंग का, कार्ड का आपको या फिर यूपीआई का ऑप्शन मिल जाता है। कोशिश कीजिए तो आप नेट बैंकिंग यूज़ करें या कार्ड पेमेंट आप यूज़ करें। एसबीआई का है या फिर किसी अदर बैंक का है, आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
डाटा को यहाँ से आपको दो बार कंफर्म करना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप अपने कार्ड की डिटेल्स को यहाँ पर फिल कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर पे वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका यहाँ पर जो फॉर्म है वो फ्रेंड्स आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप चाहें तो बाद में भी यहाँ पर जो डिक्लेरेशन है ये करने के बाद ऑलरेडी रजिस्टर कैंडिडेट पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर यूजर आईडी एंड पासवर्ड आपको फिल करना है और ये कैप्चा कोड आपको फिल करना है, लॉगिन करना है। और उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर अपना जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और अगर आप मान लीजिए एडिट भी करना चाहते हैं तो आप एडिट भी कर सकते हैं अगर आपने पेमेंट नहीं किया है। पर पेमेंट करने के बाद आप एडिट नहीं कर पाएंगे, इसके लिए जो विंडो है वो अलग से ओपन होगी, तब आप इसमें एडिट कर पाएंगे। बाकी की जानकारी फ्रेंड्स आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने बात की IARI Assistant Recruitment 2022 के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो friends like, subscribe and share जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.